हेलो एगरी कल्चिरिस्ट स्वागत है आपका आपके अपनी यूटूब चैनल एगरी डॉक्टर में इस वीडियो में हम बताने वाले हैं आपको यूपी पीएसी की न्यू रिक्रूट्मेंट जिला गन्ना अधिकारी यानि डिस्टिक सुगर का इन ओफीसर की पोस्ट के वा रुपीज में लेव असिस्टेंट का कम्प्लीट वीडियो कोर्स ओफर किया है लेकिन यदि आप एगरी डॉक्टर फिप्टी कोड को यूज करते हैं तो आपको 50% ओफ हो जाएगा यानि आपको जस्ट फॉर्टी नाइन हंडेड नाइटी नाइन रुपीज में लेव अस असिस्टेंट का कम्प्लीट वीडियो कोर्स एवलेबल हो जाएगा इसके लिए आप परिक्षा एप को डाउनलोड करें जिसकी लिंक आपको हमारी वीडियो की डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी वहां पर जाकर आप कोर्स को पर्चेस कर सकते हैं लेकिन एगरी डॉक्ट अपने अप्लाइन एक्जामिनेशन पी को बैनक में 12 अपरेल 2022 से अपने अप्लाइन आप्लिकेशन फ्रम को नोटिफिकेशन ने वताएगे वेबसाइट पर जाकर फिल कर सकते हैं लेकिन यदि आपने ऑनलाइन एप्लिकेशन स्कूंख एक से ज्यादा वार समिट किया है तो आपका last में submit हुआ online application form को accept किया जाएगा यानि इससे पहली किये गए online application form ultimately reject कर दिये जाएगे आपका selection men's examination बार interview में प्राक्त total marks के basis पर ही किया जाएगा हम बात करते हैं number of vacancies की बारे में तो UPPSC ने total 250 seat पर notification आउट किया है जिसका pay scale 9300 रुपीज तो 34800 रुपीज ग्रेट पे 4600 रुपीज होगा से लेके 15600 रुपीज तो 39100 रुपीज और ग्रेट पे 5400 रुपीज होगा यानि यहाँ पे 6th pay commission के according आपको payment provide की जाएगी अब हम बात करते हैं application fee के बारे में तो अगर आप unreserve EWS and OBC category के candidate हैं तो आपको 125 रुपीज पे करने होगे आप STSE category के candidate है तो आपको तोटल 65 रुपीज पे करने होगे अगर आप PWD category के candidate है तो आपको 25 रुपीज पे करने होंगे लेकिन अगर आप X-Serviceman है तो आपको 65 रुपीज पे करने होंगे हम बात करते हैं reservation के बारे में तो reservation UP domicile के STSC, OBC, NEWS category के candidate को provide किया जाएगा अगर आप other state के STSC, OBC, NEWS category के candidate है तो आपको unreserved category की seat से ही fight करना होगा अब हम बात करते हैं education qualification के बारे में तो यदि आप जिल्ला गन्ना अधिकारी के लिए application form दीना चाहते हैं तो आपके पास में agriculture में BSC होना कमपल सरी है हम बात करते है scheme of the examination के बारे में आपका examination त्री phases में होगा first phase में आपका prelims होगा जिसमें आपको objective type questions होगे and second event Edition होगा जिसमें आपका return होगा and third आपका interview होगा सबसे पहले हम बात करते हैं prelims के बारे में तो prelims के examination में आपको two questions paper दिये जाएंगे दोनों में ही आपको OMRC प्रवाइड की जाएगी और दोनों में ही आपको 200 मार्क्स होंगे और दोनों में ही आपको 2 hour duration प्रवाइड किया जाएगा आपके examination को करने के लिए दोनों ही question paper में objective type होंगे जिसमें first paper में आपको 150 question and second paper में आपको 100 questions होंगे आपका first shift 9.30 a.m. to 11.30 a.m. होगा और आपकी second shift 2.30 p.m. to 4.30 p.m. पर होगा आपके prelims का second shift में होने वाला examination सिर्फ qualifying होगा जिसमें आपको minimum 33 marks obtain करने होंगे लेकिन आपके prelims के first examination के basis पर ही आपकी married list बनाई जाएगी अब हम बात करते हैं मैं इस examination के वाले में जो की return होगा जिसके marking distribution आप देख सकते हैं आपका optional subject जो होगा वो 200 marks का होगा और आपको 3 hour का duration provide किया जाएगा अपने examination के लिए आपका timing जो रहेगा वो 9.30 to 12.30 से होगा या फिर आपका afternoon में 2 p.m. to 5 p.m. तक होगा optional की list यहाँ पर दे हुई है अगर आप जिला करना अधिकारी के लिए apply करना चाहते हैं तो आप agriculture को choose कर सकते हैं आपका interview total 100 marks का होगा आपके final selection की merit list आपके men's examination वा interview में obtained marks के basis पर ही बनाई जाएगी notification में आपको UPPSC का slivers provide किया गया है notification की link आपको description प्रवाइड कर दी जाएगी जहाँ पर जाकर आप स्लिवस देख सकते हैं I just hope कि आपके सारे doubt इस वीडियो में clear हो गए होंगे लेकिन यदि आपको इस वीडियो से related कोई भी queries है तो आप हमें हमारे instagram channel agri doctor and expert agronomy पर follow कर सकते हैं इसके साथ आप हमारे telegram group भी जोइन कर सकते हैं आप हमारे whatsapp भी जोइन कर सकते हैं जहां पर आपको daily agriculture update and daily newspaper प्रवाइड किया है